नमस्कार साथियों, उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे, मस्त होंगे। हम पढ़ रहे हैं Question Bank Solution 2023 की एग्ज़ाम के लिए और आज हम चर्चा करते हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न केमिकल काइनेटिक्स Rasayanik Balgatiki के बारे में। इसके बारे में चर्चा करते हैं और ये जो चर्चा है आपको एग्ज़ाम में, एग्ज़ाम टाइम पर जब आप पेपर करने जाओगे उस टाइम पे 100% काम में आने वाली है। तो चलिए, आपका जो पहला क्वेश्चन है बहुविकल्पी प्रश्न, पहला प्रश्न बहुविकल्पी प्रश्न ये क्या कह रहा है कि किसी रासायनिक अभिक्रिया, किसी अभिक्रिया का वेग अभिक्रिया की प्रगति के साथ क्या होता है। तो मैं आपके सामने एक ग्राफ प्लॉट करता हूं। ये तो है सांद्रता और समय के बीच में, सांद्रता और समय के बीच में होता क्या है, जैसे जैसे कोई भी केमिकल रिएक्शंस होती हैं वैसे वैसे अभिकारक की सांद्रता क्या होती जाती है, कम, और उत्पाद की सांद्रता क्या होती जाती है, बढ़ती जाती है, है ना। उत्पाद की सांद्रता बढ़ती जाती है और अभिकारक की सांद्रता क्या होती जाती है, कम होती जाती है। क्यों होती जा रही है कम भैया? क्योंकि जो अभिकारक है वो किस में कन्वर्ट हो रहा है, उत्पाद में कन्वर्ट हो रहा है। तो अभिकारक की सांद्रता क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। ठीक है, तो कहा गया ना कि जैसे जैसे सांद्रता कम होगी वैसे वैसे क्या होगा, अभिक्रिया की प्रगति क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। अभिक्रिया का वेग क्या होता जाएगा, अभिक्रिया का वेग अभिक्रिया की प्रकृति के साथ जैसे जैसे अभिक्रिया हो रही वैसे वैसे अभिक्रिया का वेग क्या होता जाता है, घटता जाता है। क्यों घटता जाता है भैया? क्योंकि अभिकारक की सांद्रता जो क्या हो रही है वो कम हो रही है। मेरी बात समझ में आ गई? तो याद रहेगा कि अभिक्रिया का वेग अभिक्रिया की प्रकृति के साथ जैसे जैसे अभिक्रिया होगी वैसे वैसे घटता जाएगा। क्यों घटता जाएगा? क्योंकि अभिकारक की सांद्रता कम हो रही है। अगर अभिकारक की सांद्रता ज़्यादा रहती है तो अभिक्रिया का वेग भी ज़्यादा रहेगा। क्लियर? चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने, निम्न में से वह कारक जिस पर शून्य कोटि की अभिक्रिया जो है, शून्य कोटि की अभिक्रिया दर क्या है, स्वतंत्र है। तो शून्य कोटि की अभिक्रिया जो है अभिकारकों के सांद्रण के ऊपर डिपेंड नहीं करती है। किसके ऊपर डिपेंड नहीं करती? अभिकारकों के सांद्रण का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। किसके लिए? शून्य कोटि की अभिक्रिया। एक और चीज़ है, जब भी आप शून्य कोटि की अभिक्रिया देखो तो जो एरो लगा रहता है रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बीच में, उसके ऊपर कुछ भी या तो फिर प्रकाश संश्लेषण मतलब फोटोन की प्रेजेंस में होती है, एच की प्रेजेंस में होती है, या फिर किसी उत्प्रेरक की उपस्थिति में हो रही है, तो वो वाली रिएक्शन शून्य कोटि की अभिक्रिया है। कौन सी अभिक्रिया? शून्य कोटि की। कैटलिस्ट का प्रेजेंट होना जरूरी है, बस वो दिख जाए तो शून्य कोटि की अभिक्रिया। तो अभिकारकों का के सांद्रण के ऊपर कोई डिपेंड नहीं करती है शून्य कोटि की अभिक्रिया। प्रथम कोटि की अभिक्रिया का विशिष्ट दर स्थिरांक किस पर निर्भर करता है? प्रथम कोटि की अभिक्रिया का विशिष्ट दर स्थिरांक किस पर निर्भर करता है? तो भैया प्रथम कोटि की अभिक्रिया का विशिष्ट दर स्थिरांक टेम्परेचर पे के ऊपर डिपेंड करेगा। किसके ऊपर? टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करेगा। ओके, ताप पर निर्भर करता है।
ठीक है, जो समाकलित दर समीकरण भी पढ़ी होगी आपने प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए, के बराबर क्या होता है two point three zero three by T log ten A upon A minus X. तो ये जो है दर स्थिरांक किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, विशिष्ट दर स्थिरांक टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड कर रहा है प्रथम कोटि की अभिक्रिया का। चलिए शून्य कोटि की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक की इकाई बताइए। शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई बताइए, बताइए जल्दी से क्या है सही आपके सामने, ए बी सी डी। तो शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए जो है वेग स्थिरांक की इकाई जो है मोल पर लीटर पर सेकंड। क्या होगी भैया, मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड होगी। इसकी अभी मैं आपको ट्रिक्स भी बता देता हूँ कि कैसे क्या होती हैं, जो आप जो निकालोगे, क्या निकालना है आपको, अभिक्रिया की कोटि अगर आपको निकालना है कैसे निकालोगे, चलिए अभी बता देते हैं। तो अभिक्रिया की दर जो है वो किसके समानुपाती है, अभिकारक की सक्रिय मात्रा के गुणनफल के समानुपाती होती है। तो यहाँ पर अभिक्रिया की दर को अगर मैं रिप्रेजेंट करूँ मोल प्रति लीटर और बटे प्रति सेकंड से अभिक्रिया की दर को, और यहाँ पर शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए बात करें कि मोल प्रति लीटर, क्या लिखा मैंने, मोल प्रति लीटर, और यहाँ पे घातांक क्या लगाया मैंने, शून्य लगाया। तो शून्य घातांक पर शून्य घातांक है तो उसका मान क्या मान सकते हैं अपन, एक। तो यहाँ पर जो है दर स्थिरांक जो के जो है वो क्या होगा, के के की के जो क्या है मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड होगा। क्या होगा, के बराबर क्या लिखोगे आप, मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड लिखोगे। अभी अब इसकी जगह अगर आ जाता है कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए बताइए, क्या बताना आपको, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए शून्य कोटि की जगह प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई क्या होगी। तो प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए यहाँ पर क्या लिखता मैं, एक लिखता, ओके, और इससे ये क्या हो जाता कैंसिल। तो प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई के बराबर क्या हो जाता है, ये सेकंड ऊपर लिख लेते हैं तो क्या आ जाता, सेकंड इनवर्स हो जाता। यहाँ तक क्लियर है, यहाँ तक क्लियर होगा। अब यदि आपके सामने द्वितीय कोटि के आ जाए तो द्वितीय कोटि के लिए यहाँ पर क्या लिखता मैं, टू लिखता, ठीक है। मेरी बात सुनना, आ, पूरा समझा देता हूँ, यहाँ पर समझा लेते हैं आपको पूरा। प्रथम द्वितीय तृतीय सभी कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक। तो मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड, ठीक ठीक है, बराबर के मोल प्रति लीटर लिखा है अपनों ने, समानुपाती का चिन्ह हटाया उसकी जगह के लगा देते अपन।
तो ये ऐसे ये कैंसिल हो गया भैया, ठीक है। तो प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए के क्या आ जाएगा, सेकंड इनवर्स आ जाएगा। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई क्या होगी, सेकंड इनवर्स। अब बात करते हैं द्वितीय कोटि के लिए। द्वितीय कोटि यहाँ पे लिखा मैंने मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड, द्वितीय कोटि के लिए बात कर रहे हैं अपन, है ना, के मोल लीटर और यहाँ पर लगा दिया स्क्वायर लगा दिया, तो यहाँ से इससे क्या हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा। तो भाई साहब ये जो है के है और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर भाई साहब ये है आपका सेकंड, तो ये लिखा हुआ है, और यहाँ पे लिख दूँ मैं मोल बटे क्या लिख दूँ, लीटर, ठीक है, मोल बटे लीटर। तो यहाँ पर ये लिख सकता हूँ कि के बराबर सेकंड ऊपर आ जाएगा, इन्वर्स आ जाएगा, मोल भी इन्वर्स आ जाएगा और लीटर जो है लीटर में ही रहेगा। तो ये हो जाएगा मोल, समझना, mole into mole inverse into litre और इंटू सेकंड इनवर्स। ये किसके लिए हो जाएगा, द्वितीय कोटि की अभिक्रिया के लिए। किसके लिए हो जाएगा भैया, ये द्वितीय कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई हो जाएगी या वेग स्थिरांक का मात्रक हो जाएगा। अब बात करते हैं तृतीय कोटि की अभिक्रिया के लिए। तो तृतीय कोटि की अभिक्रिया के लिए ये ये तो प्रथम के लिए, ये भाई साहब द्वितीय के लिए, याद रखना। अब बात करें मैं तृतीय के लिए, तृतीय कोटि की अभिक्रिया के लिए, तृतीय कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक के का मात्रक। तो यहाँ पे लिखूँ मोल प्रति लीटर, अभिक्रिया की दर के लिए लिख रहा हूँ ना, प्रति सेकंड, बराबर ये लिखा के और मोल प्रति लीटर, और यहाँ पे क्या लगा दूँ, तीन लगा दूँ घातांक तीन, तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। तो यहाँ पर लिख लूँ मैं के, और ये सेकंड तो ऐसा कैसा ही है भाई साहब, और यहाँ पे मोल और लीटर दोनों क्या है स्क्वायर में, ये स्क्वायर ये स्क्वायर, तो यहाँ पर के बराबर ये हो जाएगा mole minus two, mole minus two, फिर क्या लिखूँ मैं लीटर टू, लीटर टू और ये सेकंड इनवर्स। ये तृतीय कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक के का मात्रक हो जाएगा। ओके, यहाँ तक क्लियर है। शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई क्या थी, मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड, शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए। प्रथम कोटि के लिए का अभिक्रिया के लिए सेकंड इनवर्स, और द्वितीय कोटि की अभिक्रिया के लिए भाई साहब ये वेग स्थिरांक के की इकाई, और तृतीय कोटि की अभिक्रिया के लिए ये वाली बात आ गई, mole minus two litre two second inverse, याद रखना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है आपका, किसी अभिक्रिया का वेग स्थिरांक निम्न में से किस कारक की वृद्धि के साथ बढ़ता है। बढ़िया बात है, किसी अभिक्रिया का वेग स्थिरांक निम्न में से किस कारक की वृद्धि के साथ जो है बढ़ता है? ताप, वेग स्थिरांक है ना, वेग स्थिरांक ताप की वृद्धि के साथ बढ़ता है। आर्हेनियस समीकरण पढ़ी होगी आपने, आर्हेनियस समीकरण होती के बराबर A E minus E A upon R T, ठीक है। तो आर्हेनियस समीकरण के अनुसार वेग स्थिरांक के जो है वो टेम्परेचर के अनुसार क्या होता है, वेग स्थिरांक की किस कारक की वृद्धि के साथ बढ़ता है, तो टेम्परेचर के साथ, यहाँ पे टेम्परेचर करना आपको। नेक्स्ट है, किसी अभिक्रिया का तापक्रम बढ़ाने पर क्रिया दर अधिक बढ़ जाने का मुख्य कारण है। भैया टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं भैया, तो टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं तो जो अभिकारक अणु हैं वो उनके बीच में टक्करों की संख्या जो है बढ़ बढ़ जाएगी। तो टक्करों की जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाएंगे बढ़ाएंगे अणुओं में क्या है खलबली मच जाएगी, इधर उधर दौड़ेंगे भागेंगे, तो उसके कारण क्या होगा भैया कि टक्करों की प्रभावी संख्या बढ़ जाएगी, तो ये अभिक्रिया की दर भी बढ़ जाएगी, इसके कारण ये होता है। नेक्स्ट बात करें, छः क्वेश्चन हुए आपके सामने हाजिर है सातवां क्वेश्चन। किसी अभिक्रिया का वेग क्रियाकारकों की सांद्रता पर निर्भर नहीं करता है। बढ़िया बात है, क्रियाकारकों की सांद्रता पर निर्भर नहीं करता, अभी बताया था जस्ट, क्रियाकारकों की सांद्रता से कोई लेना देना नहीं है। तो वो कौन सी अभिक्रिया है, प्रथम, द्वितीय, तृतीय या शून्य। तो यहाँ पर हम बात करेंगे शून्य कोटि की अभिक्रिया, शून्य कोटि की होगी। अच्छा, किसी अभिक्रिया के लिए वेग अभिकारकों की सक्रिय मात्राओं के गुणनफल के समानुपाती होता है, या जो अभिकारक के जो है घातांक है, घातांक क्या है यहाँ पर m है और यहाँ पर n है, तो इनका योग घातांकों का योग तो m प्लस एन होगा। तो किसी अभिक्रिया के लिए वेग जो है वो क्या होगा, m प्लस एन। वेग क्या लिखोगे, m प्लस एन। रेडियोधर्मी क्षय क्रिया की अभिक्रिया की कोटि, तो रेडियोधर्मी क्षय की जो अभिक्रिया की अभिक्रिया होती है उसकी कोटि जो होती है वो क्या होती है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया होती है। एक मालिक्यूल भाग लेता है, प्रथम कोटि की होती है। प्रथम कोटि की अभिक्रिया की अर्ध आयु निर्भर करती है किसके ऊपर, प्रथम कोटि की अभिक्रिया की अर्ध आयु निर्भर करती है किसके ऊपर, भाई साहब क्रियाकारक एवं उत्पाद दोनों की सांद्रता के ऊपर निर्भर नहीं करती है, है ना। प्रथम कोटि की जो अभिक्रिया की अर्ध आयु निर्भर करती है, है ना, निर्भर करती है किसके ऊपर, क्रियाकारक उत्पाद दोनों की सांद्रता पर डिपेंड नहीं करती है अभिक्रिया की अर्ध आयु काल, याद रखना आप, दोनों पर डिपेंड नहीं करती है। नेक्स्ट है आपके सामने क्वेश्चन, रासायनिक अभिक्रिया की दर निर्भर करती है किसके ऊपर, सक्रिय द्रव्यमान पर, उसका एक्टिव मास क्या क्या है उसके ऊपर डिपेंड करेगी। रासायनिक अभिक्रिया की दर सक्रिय द्रव्यमान, अभिकारकों के सक्रिय द्रव्यमान पर निर्भर करती है। किसके ऊपर, अभिकारकों के सक्रिय द्रव्यमान पर निर्भर करती है। ओके, चलिए बेटा जी अगला क्वेश्चन आपके सामने, एक रासायनिक अभिक्रिया, क्या बात है, देखना इसको, एक रासायनिक अभिक्रिया क्या हो रहा है भैया, ए से क्या बन रहा है यहाँ पर बी, ए से बी बन रहा है, rate of reaction, rate of reaction क्या हो रहा, सॉरी ए से यहाँ पर बी बन रहा है, ए से क्या बन रहा है, बी, तो किसके ऊपर डिपेंड करेगी, इसकी सांद्रता के ऊपर। तो यहाँ पर ए लिख दूँ और ए लिख देते। एक रासायनिक अभिक्रिया ए से बी पाया गया कि अभिक्रिया की दर दो गुनी हो जाए, अभिक्रिया की दर दो गुनी हो जाती है जब ए का सांद्रण चार गुना कर दिया जाए। ए का सांद्रण क्या कर दो, चार गुना कर दो। तो भैया इसका जो सांद्रण है वो कितना कर दो, चार गुना, फोर ए कर दो, मतलब है ना, इसका सांद्रण जो भी है अभी जो भी सांद्रण है उसका क्या क्या कर दो, चार गुना कर दो, चार गुना कर दिया जाए, है ना। अभिक्रिया की दर ये तो क्या कर दिया जाए, डबल कर दी जाए, ये डबल कर दो, ये चार गुना कर दो, तो जो है दो बटे चार मतलब एक बटे दो, एक बटा दो मतलब क्या है, आधा, आधा है ना, एक बटा दो। तो यही होगा, एक रासायनिक अभिक्रिया ए से बी में पाया गया है कि अभिक्रिया की दर दो गुनी कर दिया, डबल कर दिया अपनों ने, और ए का सांद्रण जो है क्या कर दिया, चार गुना कर दिया जाए, तो अभिक्रिया की कोटि होगी शून्य होगी, एक होगी, दो होगी या आधी होगी। तो अभिक्रिया की कोटि भाई साहब यहाँ पर जो है आधी होगी, कितनी होगी, आधी, एक बटा दो आ रहा ना, आधी होगी। अगर अपन जो इसको डबल कर दें और इसको चौबल कर दें, कुल मिला के चार गुना कर दें, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके पास में, किसी अभिक्रिया का तापक्रम बढ़ाने पर क्रिया दर अधिक बढ़ जाने का कारण है। भाई साहब अभी आया था इसी टाइप का क्वेश्चन, है ना। क्या आएगा इसमें, टक्करों की संख्या बढ़ जाना। चलिए टक्करों की संख्या बढ़ जाना। किसी अभिक्रिया में उत्प्रेरक के उपयोग से निम्न में से किसमें परिवर्तन होता है? अभिक्रिया अभिक्रिया उत्पाद, सक्रियण ऊर्जा, साम्य स्थिरांक या अभिक्रिया ऊष्मा। तो जैसे ही उत्प्रेरक का उपयोग करोगे आप तो एक्टिवेशन एनर्जी क्या हो जाएगी, एक्टिवेशन एनर्जी के कारण किसमें परिवर्तन होता है, एक्टिवेशन एनर्जी। उत्प्रेरक का उपयोग करोगे तो अभिक्रिया जो है वो क्या हो जाएगी, जल्दी संपन्न हो जाएगी। जैसे इस मार्ग से बिना उत्प्रेरक की उपस्थिति में, और एक्टिवेशन एनर्जी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो परिवर्तन किसमें हो रहा है, एक्टिवेशन एनर्जी। एक्टिवेशन एनर्जी उस कंडीशन में जैसे उत्प्रेरक का उपयोग करोगे एक्टिवेशन एनर्जी क्या हो जाएगी, कम कम लगेगी, तो अभिकारक से उत्पाद क्या हो जाएगा, जल्दी बन जाएगा। तो सक्रियण ऊर्जा में परिवर्तन होता है। ओके, एक्टिवेशन एनर्जी में परिवर्तन होता है। किसी अभिक्रिया में उत्प्रेरक का जैसे उपयोग किया कि निम्न में से किसमें परिवर्तन होगा, तो भाई साहब सक्रियण ऊर्जा में परिवर्तन होगा, कम हो जाएगी। जब एक अभिक्रिया पदों में क्रम में क्रम में होती है तो अभिक्रिया की कोटि ज्ञात की जाती है। क्या बात है, जब एक अभिक्रिया पदों के क्रम पदों में क्रम से क्रम में होती है ना, क्रम में होती है तो अभिक्रिया की कोटि ज्ञात की जाती है। कैसे करें, क्रम में है तो जो अभिक्रिया का जो, जो सबसे दो दो पदों में हो रही मान लो कि अभिक्रिया, एक तो फास्ट और एक स्लो, तो जो स्लो है उस कंडीशन में उसकी अभिक्रिया की कोटि ज्ञात करेंगे। तो मंदतम पद द्वारा, यहाँ पर याद रखना मंदतम पद द्वारा, अगर ए से बी प्रोडक्ट बन रहा है तो यहाँ पर जो है स्लो है, और एक कंडीशन में जैसे कि वापस आगे जाके ये जो है फास्ट, दो प्रोसेस हैं, है ना, स्लो और फास्ट, तो आगे प्रोडक्ट तो जैसे ये बन रहा है कि ए से बी और बी से सी, तो बाद में जाके फास्ट हो गया, तो यहाँ पे जो अभिक्रिया की दर जो ज्ञात करेंगे वो किसके द्वारा, मंदतम पद द्वारा ज्ञात करेंगे, मंद स्टेप द्वारा ज्ञात करेंगे।
ठीक है, ये होता है भाई साहब। आगे बढ़े, चलिए बहुत बढ़िया, पंद्रह क्वेश्चन कर लिए अपनों ने। अब है अपना क्वेश्चन है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। करो जल्दी भैया रिक्त स्थानों की पूर्ति। पहला रिक्त स्थान क्या दे रखा है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया का समाकलित दर समीकरण लिखो। के बराबर क्या लिखोगे, समाकलित दर समीकरण के बराबर two point three zero three by T log ten A upon A minus X, हमेशा याद रखना। दूसरा वाला, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई अभी जस्ट बताई थी, क्या है, सेकंड इनवर्स, सेकंड इनवर्स। अभिक्रिया दर अभिकारकों की सांद्रता की क्या होती है, क्या होती है भैया, समानुपाती। लिखूंगा मैं यहां पर समानुपाती, समानुपाती। अभिक्रिया की का की का शून्य नहीं हो सकता, क्या नहीं हो सकता, की का, अभिक्रिया की का आणविकता। कोई भी रिएक्शन, केमिकल रिएक्शन हो रही है तो अभिक्रिया की कोटि जरूर शून्य हो सकती है, लेकिन अगर आपके पास रिएक्टेंट है, कुछ भी है, अणु अणु मॉलिक्यूल है, तो आणविकता क्या नहीं हो सकती कभी शून्य, आणविकता, आणविकता कभी भी शून्य नहीं होती है। एथिल एसीटेट का जल अपघटन प्रथम कोटि की अभिक्रिया, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन, या छद्म कोटि की अभिक्रिया भी कहते हैं, स्यूडो ऑर्डर रिएक्शन भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर दो मॉलिक्यूल भाग लेते हैं, जैसे कि C H three C double O C two H five, इसका हाइड्रोलिसिस हो रहा है, जल अपघटन हो रहा है, और यहाँ पर क्या बन रहा है, C H three C double O H plus C two H five O H, ये बनता है। तो यहाँ पर दो मॉलिक्यूल होते हैं, लेकिन है ना, तो द्वितीय कोटि की होनी चाहिए, लेकिन होती क्या है एक्चुअल में प्रथम कोटि की, क्योंकि इसी के सांद्रण में परिवर्तन हो रहा है, है ना। अभिक्रिया की कोटि उसी को कहते हैं जिसमें किस अणु के सांद्रण में परिवर्तन हो रहा है। तो यहाँ पर प्रथम कोटि की अभिक्रिया है ये, क्योंकि इसी के कॉन्सेंट्रेशन में चेंज हो रहा है, जल ज़्यादा मात्रा में ले रखा है, इसके कॉन्सेंट्रेशन में या सांद्रता में कोई चेंज नहीं हो रहा है, याद रखना हिम्मत से। चलिए, प्रथम कोटि प्रकाश संश्लेषण एक अभी जस्ट बताया था, जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में फोटान आ जाता है, क्या है, फोटान की प्रेजेंस में होती है, तो उस कंडीशन में एच की प्रेजेंस में होती है, तो ये कौन सी अभिक्रिया होगी, शून्य कोटि की अभिक्रिया। उत्प्रेरक की उपस्थिति में होती है अभिक्रिया, वो भी शून्य कोटि की अभिक्रिया। वह समय जिसमें अभिकारक की सांद्रता उसकी प्रारंभिक सांद्रता की आधी रह जाती है। भाई साहब इसको तो याद होगा ना, अर्धायुकाल की डेफिनेशन है ये, क्या है, अर्धायुकाल। अर्धायुकाल किसे कहते हैं, तो यही डेफिनेशन आ जाएगी। अर्धायुकाल वह समय जिसमें अभिकारक की सांद्रता उसकी प्रारंभिक सांद्रता की आधी रह जाती है, क्या कहलाता है, अर्धायुकाल कहलाता है। क्लियर। दर समीकरण में अभिकारकों के सांद्रता पदों के घातांकों का योग क्या कहलाता है भैया, अभिक्रिया की कोटि। दर समीकरण में अभिकारक के सांद्रता पदों में घातांकों का योग, जो घातांकों का योग, जैसे अभी अपनों ने एक क्वेश्चन आया था जिसमें के बराबर है ना अभिक्रिया की दर ए की घातांक m और b की घातांक n, तो इन घातांकों का योग m प्लस एन क्या है, अभिक्रिया की कोटि। तो घातांकों का योग क्या कहलाता है, यहाँ पर क्या आएगा, अभिक्रिया की कोटि। यहाँ पर इस रिक्त स्थान में क्या लिखूंगा मैं, अभिक्रिया की कोटि।
ओके, उत्क्रमणीय अभिक्रिया में अग्र एवं प्रतिप जो रिवर्सिबल रिएक्शन होती है ना, उसमें जैसे कि ए प्लस बी ये अभिकारक है और इससे क्या बन रहा है, सी प्लस डी बन रहा है, ये उत्पाद बन रहा है। तो ए से ए, ए प्लस बी से सी प्लस डी बन रहा है या सी प्लस डी से ए प्लस बी बन रहा है। तो ये जो रिएक्शन, इस टाइप की रिएक्शन को क्या कहते हैं, रिवर्सिबल रिएक्शन कहते हैं, उत्क्रमणीय अभिक्रिया कहते हैं। तो उत्क्रमणीय अभिक्रिया में अग्र तथा प्रतिप अभिक्रियाओं के वेग स्थिरांकों का अनुपा, वेग स्थिरांकों का क्या लिख रखा है, अनुपात, वेग स्थिरांकों का अनुपात, वेग स्थिरांकों का अनुपात है, अनुपान नहीं, अनुपात क्या कहलाता है, साम्य स्थिरांक। क्या कहलाता है, साम्य स्थिरांक। इसमें अग्र और प्रतिप अभिक्रिया जो होती है वो सेम होती है, जिस दर से अभिकारक उत्पाद में कन्वर्ट हो रहा है उसी दर से उत्पाद अभिकारक में कन्वर्ट हो रहा है। यहाँ पर जो अनुपात जो होता है वेग स्थिरांकों का अनुपात, वो साम्य स्थिरांक कहलाता है। चलिए अगला है आपके सामने दसवां, अभिकारक रिक्त स्थान अभिकारक या क्रियाफलन की सांद्रता अथवा दाब पर निर्भर होता है। किसके ऊपर निर्भर होता है, दर स्थिरांक। यहाँ पे आ जाएगा दर स्थिरांक। क्या आएगा, दर स्थिरांक अभिकारक या क्रियाफल की सांद्रता अथवा दाब पर निर्भर करता है। बढ़िया बात है। एथिल एसीटेट का अम्लीय माध्यम में जल अपघटन कौन सी कोटि की अभिक्रिया है, अभी जस्ट आया था, डबल से रिपीट हो गया ये भैया। यहाँ पर वो अम्लीय माध्यम में जल अपघटन भी करवाओगे तो भी क्या है ये प्रथम कोटि। अणुसंख्यता सदैव क्या होती है, हमेशा होती है कुछ ना कुछ, एक दो तीन चार जो भी पूर्णांक होती है, शून्य कभी नहीं हो सकती। तो क्या लिखूंगा, अणुसंख्यता सदैव क्या होता है, पूर्णांक। स्क्रीनशॉट लीजिएगा, अणुसंख्यता सदैव पूर्णांक होती है। चलें आगे बढ़े। चलिए, आर्हेनियस समीकरण के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। क्या प्रदर्शित किया आर्हेनियस समीकरण, के बराबर के बराबर A E minus E A upon R T के द्वारा प्रदर्शित की जाती है आर्हेनियस समीकरण। नेक्स्ट है, अभिक्रिया में भाग लेने वाले कुल अणुओं की संख्या क्या कहलाती है, आणविकता। क्या कहलाती है, आणविकता। जय हो आणविकता। नेक्स्ट, तीव्र अभिक्रिया ten to the power minus twelve second से कम समय में पूर्ण होती है। दस की घात माइनस बारह सेकंड से भी कम समय में पूर्ण हो जाती है। उन अभिक्रियाओं को अपन क्या कहते हैं, फास्ट रिएक्शन, तीव्र अभिक्रिया कहते हैं। चलो जय हो, अब आपके सामने हाजिर हैं सही जोड़ियाँ, रब ने मिला दी जोड़ी। तो अभी मैंने जस्ट इसके बारे में तो बताया था भैया आपको कि क्या क्या होगा क्या क्या नहीं होगा, ये सारी चीज़ें हो गई थी अपनी। तो प्रथम कोटि की शून्य कोटि की अभिक्रिया, ये याद रखना, ये क्वेश्चन हमेशा आएगा। शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए जो है आ, क्या हो गए हो जाएगा भैया, वेग स्थिरांक की इकाई मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड। तो मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड ये वाला बी वाला। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए सेकंड इनवर्स, ओके। द्वितीय कोटि की अभिक्रिया के लिए mole inverse litre inverse second inverse, ये आ जाएगा, ओके। और जो तृतीय कोटि की अभिक्रिया के लिए क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा भाई साहब मोल माइनस टू ठीक है, मोल माइनस टू और लीटर टू और सेकंड इनवर्स। ओके, ये चीज़ आएगी। यहाँ पर कोई गड़बड़ी तो नहीं है, देखिए कुछ गड़बड़ी हो तो। मोल स्क्वायर लीटर माइनस टू और सेकंड इनवर्स। यहाँ पर मोल देखिए, अगर प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए बात करेंगे, शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए, तो देखो देख लीजिए मोल प्रति लीटर, एक बार और रिपीट कर रहा हूँ, मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड, और यहाँ पे आ जाएगा के और ये मोल प्रति लीटर। ठीक है, मेरी बात सुनना। तो शून्य घातांक का मान क्या होता है, एक कोई पदार्थ की मात्रा होती है तो उस शून्य घातांक का मान क्या होता है, एक होता है। ठीक है, तो यहाँ पर एक लिख लेंगे तो ये तो कोई मतलब नहीं है, तो शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए के बराबर मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड आ जाएगा, है ना, मोल लीटर इनवर्स और सेकंड इनवर्स आ जाएगा, तो सही है बिल्कुल। अब जो है अपन बात करें दूसरी कंडीशन, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए, एक बार और रिवाइज करवा रहा हूँ। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए ये मोल प्रति लीटर और प्रति ये सेकंड लिखा, बराबर क्या लिखूं, के और मोल प्रति लीटर, और यहाँ घातांक क्या लिखूं, एक लिखूं। तो यहाँ से इससे ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो के बराबर क्या हो जाएगा, सेकंड इनवर्स। तो ये प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए ये सेकंड इनवर्स वाला सही है। चलिए अगली बात करते हैं द्वितीय कोटि की अभिक्रिया के लिए। द्वितीय कोटि की अभिक्रिया के लिए लिखूं मैं यहाँ पर मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड बराबर के, और यहाँ पर लिखूं मैं मोल प्रति लीटर और घातांक क्या लिखूं मैं, दो लिखूं। तो एक घात ये इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो बराबर क्या लिखूं भैया, के, मेरी बात सुनना ध्यान से, के और यहाँ पर क्या है, सेकंड है भाई साहब, और यहाँ पर मोल और लीटर इधर लिख दूँ मैं, ये मोल और ये लीटर। तो अब भाई साहब इनको मैं भेजू भेजूंगा कहाँ पर, ऊपर भेजूंगा, मोल और लीटर और सेकंड सभी को ऊपर भेजता हूँ। तो क्या कंडीशन आएगी, के बराबर एक तो सेकंड इनवर्स तो ऊपर आएगा ही है, और मोल इनवर्स भी आएगा इस भाई साहब, मोल इनवर्स, और ये लीटर जो है ये इनवर्स में नहीं आएगा। तो यहाँ पर लीटर जो है भाई साहब, ये जो है यहाँ पर, ये यहाँ पर गड़बड़ी थी, पकड़ ली अपनों ने, मोल इनवर्स लीटर और second inverse. Okay, mole inverse litre और सेकंड इनवर्स आएगा, litre one second inverse. Okay, अब देखते हैं द्वितीय कोटि के लिए, तृतीय कोटि के लिए, सॉरी तृतीय कोटि।
तो तृतीय कोटि के लिए अभिक्रिया के लिए क्या लिखूं मैं, ये लिखा मैंने मोल, अभिक्रिया की दर को रिप्रेजेंट करते हैं मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड से, मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड बराबर के, और तृतीय कोटि की अभिक्रिया के लिए लिख रहा हूँ मैं मोल प्रति लीटर और यहाँ पर लिख रहा हूँ तीन, ठीक है। तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो तीन की जगह क्या लिख दूँ, दो लिख दूँ। तो यहाँ पर लिखा मैंने के और यहाँ पर लिख रहा हूँ ये मोल स्क्वायर और लीटर का स्क्वायर इंटू क्या लिखूँ, सेकंड। तो इसको ऊपर ले जाऊं भाई साहब, इनको ऊपर ले जाएं तो क्या क्या होगा, मोल क्या हो जाएगा, मोल माइनस टू, ओके, और लीटर इसके बटे के भी बटे में तो लीटर का क्या आ जाएगा, ये घातांक प्लस में ही रहेगी तो लीटर टू, और ये क्या लिखा सेकंड इनवर्स। तो कहाँ पर आ रहा है मोल माइनस टू ये, लीटर टू ये और सेकंड इनवर्स ये। क्लियर है? डबल से आपका रिवाइज करवा दिया, हमेशा आपको याद रहेगा कि कैसे वेग स्थिरांक का मात्रक निकालना है प्रथम कोटि, शून्य कोटि, द्वितीय कोटि, तृतीय कोटि के लिए। तो एक बार और रिवाइज, शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए क्या लिखा लिखा आपने भैया, चल रहे भाई कितने हैं, शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए आपने बात करी ये वाली, इसके लिए ये वाली, और इसके लिए ये, और इसके लिए ये, और यहाँ पे ये नहीं, ये नहीं, बस ये कर दो आप, स्क्रीनशॉट ले लो। Mole inverse litre second inverse. आगे बढ़ते हैं अब भैया, लास्ट बचा है आपके सामने एक शब्द वाले। तो किस कोटि की अभिक्रिया सांद्रता पर निर्भर नहीं करती, बार बार रिपीट, शून्य कोटि, क्या लिखूंगा यहाँ पर, शून्य कोटि। देन नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, इकाई समय में क्रियाकारक की सांद्रता परिवर्तन को क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, अभिक्रिया की दर। इकाई समय में क्रियाकारक की सांद्रता परिवर्तन को क्या कहते हैं, अभिक्रिया दर। क्या कहते हैं, अभिक्रिया की दर या अभिक्रिया दर। किसी अभिक्रिया को संपन्न होने के लिए आवश्यक ऊर्जा को क्या कहते हैं, सक्रियण ऊर्जा। सक्रियण ऊर्जा जरूरी है, तो यहाँ पर लिखेंगे सक्रियण ऊर्जा, एक्टिवेशन एनर्जी की जरूरत होती है संपन्न होने के लिए। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्ध आयु काल का सूत्र लिखो जल्दी से भैया। टी हाफ, क्या लिखूंगा, टी हाफ बराबर जीरो पॉइंट सिक्स नाइन थ्री बटे के। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्ध आयु काल का सूत्र हो जाएगा ये। शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्ध आयु काल किसके समानुपाती होता है भैया, तो अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता किसके ऊपर डिपेंड करेगा, इसका आंसर क्या आ जाएगा, अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता, अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता, अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता। शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्धायु काल किसके समानुपाती होता है? अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता। दर निर्धारक पद में भाग लेने वाले अणुओं की संख्या क्या कहलाती है? अणुसंख्यता। दर निर्धारक पद में भाग लेने वाले अणुओं की संख्या क्या कहलाती है? तो यहाँ लिखोगे आप अणुसंख्यता। क्या लिखोगे? अणुसंख्यता। क्लियर है? तो ये हो गया भैया आपके सही जोड़ियां और वन वर्ड क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से अगर पूरा अगर मन लगा के दिल से अगर आपने पढ़ा होगा तो 100% है जो आपके बहुत सारा इसमें कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। बहुत सारी डिस्कशन करी अपनों ने, सिर्फ मैंने ऐसा नहीं किया कि सिर्फ आपको आंसर बताएं, आंसर के साथ साथ में डिस्कशन भी करी, और ये डिस्कशन ही आपके जो है एग्ज़ाम टाइम पे याद आएगी कि क्या डिस्कस करी थी। ठीक है बच्चों, तो मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक कीजिएगा, पहली बार हो या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लेना और अपने दोस्तों साथियों के साथ शेयर करना। चलेंगे, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन बैंक के टॉपिक के साथ। तब तक के लिए ओके बाय।